नमस्कार, मैं प्रिया easy cooking and more channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, यहाँ मिलता है स्वाद का खजाना, वह भी साधारण सी सामग्री से। लेकिन आज की सामग्री साधारण नहीं है, क्योंकि आज मैं लेकर आई हूँ सोया चाप। इन दिनों सोया चाप वेजिटेरियन खाने में एक अलग ही रुतबा रख रहा है। आज हम यहाँ पर सोया चाप की सब्जी वगैरह नहीं, बल्कि तीन तरह के स्नैक्स बनाएंगे, जो आप घर में तो ऐसे बना ही सकते हैं, लेकिन अपने घर के छोटे मोटे पार्टी में भी आसानी से बना सकते हैं। सोया चाप की पहली रेसिपी है सोया चाप हनी चिली। सबसे पहले स्टिक से अलग करके इसे ऐसे इतने मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। पांच सोया चाप लिया है मैंने। अब बाकी की सामग्री भी मैंने तैयार कर ली है। मीडियम साइज के एक कैप्सिकम और एक प्याज को ऐसे काट लिया है। अब कढ़ाई गर्म करके सबसे पहले तिल को रोस्ट कर लेंगे बिना तेल के। यह थोड़ा ज्यादा है, हमें एक टेबल स्पून ही इस रेसिपी के लिए चाहिए। अब इस कढ़ाई में दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाला है। इसमें डालेंगे कटा हुआ सोया चाप और इसे चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब यह अच्छे से भुन जाए तब थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें। अब इसे कढ़ाई से निकाल भी सकते हैं, लेकिन मैंने निकाला नहीं है। इसे ऐसे बीच में जगह बना दिया है जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में बीच में आ जाए। एक छोटा चम्मच और तेल डालकर दो लहसुन की क्रस्ट कली 30 से 45 सेकंड्स के लिए भून लेंगे। अब इसमें कैप्सिकम ऐड करेंगे। इसे भी हल्का भूनकर प्याज ऐड करेंगे। अब थोड़ा और नमक डालेंगे प्याज और कैप्सिकम के लिए। इसे एक से डेढ़ मिनट तक भूनकर सोया चाप मिक्स करके साथ में भूनेंगे। प्याज और कैप्सिकम को ज्यादा नहीं भूनना है। जब ऐसा भुन जाए तब इसमें एक टेबल स्पून सोया सॉस, एक टेबल स्पून विनेगर, एक tablespoon tomato ketchup add करेंगे। यहाँ इसमें दो टेबल स्पून पानी भी ऐड किया है ताकि यह थोड़ा मॉइस्ट रहे। अब गैस स्टोव बंद करके इसमें एक टेबल स्पून रोस्टेड तिल और एक टेबल स्पून शहद हनी ऐड करेंगे। याद रहे गैस स्टोव बंद करके ही हनी डालना है। मिक्स कर ले इसे अच्छे से। अब इसे चिली फ्लेक्स और रोस्टेड तिल से ऐसे गार्निश करके सर्व करें। यह बहुत ही टेस्टी है। सोया चाप की हमारी दूसरी रेसिपी है SoyaMuysterd सॉस। इसके लिए मैंने दो सोया चाप को ऐसे काट लिया है। छोटे टुकड़े भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा ही रखा है। अब मैंने लिया है दो टेबल स्पून पीसा हुआ पीला सरसों, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक ग्रेटेड लहसुन की कली, नमक स्वादानुसार, कसूरी मेथी, दो टेबल स्पून दही मिक्स करके ऐसे पेस्ट बना लेंगे। अब सोया चाप के टुकड़ों को इसमें ऐसे कोट करके रखेंगे। अच्छे से मसाला चढ़ा दें।
अच्छे से मसाले से कोट कर लें और फ्रीजर में टेन मिनट्स के लिए रख दें या फिर फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए फ्रिज में रख दें। मुझे जल्दी बनाना है, इसलिए मैंने टेन मिनट्स के लिए फ्रीजर में रखा है। मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। तवे या पैन पर तेल लगाकर इसे ऐसे रोस्ट कर लेंगे। तेल लगाकर ऐसे पलट पलट कर इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। इस बार ग्रिल्ड पैन लिया था ताकि लेकिन जो मैं चाह रही थी कि इस पे लाइंस बने, वो नहीं बन पाया, पर कोई बात नहीं। यह जो थोड़ा जला जला है, इससे बहुत अच्छा स्वाद आएगा। इसे निकाल लेंगे। यह तैयार हो चुका है। इसे दो या तीन टुकड़ों में काटकर इस पर हरी चटनी या अपने पसंद की कोई भी चटनी मेयोनीज डालकर इस पर प्याज के रिंग डालें और सर्व करें। यह बहुत ही लाजवाब है। अगर आप चाहते हैं तो इसे ऐसे बड़े बड़े पीसेस में भी सर्व कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। तो हमारा सोया चाप का दूसरा recipe soya mustard sauce spicy soya chaap तैयार है। अब बारी है सोया चाप के तीसरे रेसिपी की, जो है SoyaPopcorn. इसे बनाने के लिए भी हमने सोया चाप को ऐसे टुकड़ों में काट लिया है। पांच लहसुन की कलियों को क्रश कर लिया है। आधा कप मैदा लिया है मैंने, उसमें गार्लिक और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। अब पानी डालकर ऐसा पतला घोल तैयार कर लेंगे। अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो बिना लहसुन के भी घोल बना सकते हैं, मैंने भी तैयार कर रखा है। मेरे भी घर में कुछ लोग गार्लिक नहीं खाते, इसलिए मैंने भी अलग से घोल तैयार करके रखा है। अब कॉर्नफ्लेक्स थोड़ा क्रश करके उसमें थोड़ा सा नमक और चिली फ्लेक्स डालें। अब सोया चाप के टुकड़ों को पहले मैदे वाले घोल में डुबोकर फिर कॉर्नफ्लेक्स वाले मिक्सचर में ऐसे लपेट लें, कोट कर लें और प्लेट में ऐसे रखते जाएं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लेक्स नहीं हो तो ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं। उस पर भी, उसमें भी चिली फ्लेक्स और नमक डाल दें, मिक्स कर लें और फिर ऐसे मैदा वाले घोल में सोया चाप का टुकड़ा डुबोए और ब्रेड क्रम्स ब्रेड क्रम्स से कोट करें। सारा ब्रेड क्रम्स एक बार में ना ले, थोड़ा थोड़ा करके ले, नहीं तो सारा एक साथ ही गीला हो जाएगा। अब कढ़ाई में तेल रखकर गर्म करें और इसे डीप फ्राई कर लें। एक बात कहना चाहूंगी कि ब्रेड क्रम्स की जगह कॉर्नफ्लेक्स में ही बनाएं, क्योंकि यह स्वाद में बहुत अच्छा था।
देखिए कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से सॉफ्ट है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। इसे आप लंच में भी बच्चों को दे सकते हैं, यह वैसे ही क्रिस्पी रहेगा। चाहे तो आप इससे रोल भी बना सकते हैं, जैसा कि मैंने भी बनाया था अथर्व के लिए। रोटी पर चीज स्प्रेड को ऐसे स्प्रेड कर दें, उस पर SoyaPopcorn डालें, प्याज के रिंग्स डालें, सॉस डालें, टोमेटो सॉस डालें। तैयार है SoyaPopcorn रोल। आपको इन तीनों रेसिपी में से कौन सी ज्यादा पसंद आई, कमेंट करके जरूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर, जिससे मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले। Thank you for watching my video. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।